नमस्कार दोस्तों मैं आपकी दोस्त प्रिया आपके ही चैनल DIY Thinks with प्रिया में आपका स्वागत करती हूँ दोस्तों मैंने अपने लिए एक मिनी स्विंग मशीन जो है बाइ की है तो मैं एक ऐसा मशीन ढूंड रही थी जो काफी रिजनेबल हो क्योंकि अब भी जो मशीनों की रेट है वो काफी हाई है तो उससाब से और जो मतलब की बहुती इजी टू केरी हो ट्रैवल फ्रेंडली ह इसा ही मैं एक छोटी मशीन ढूंड रही थी ताकि इसको वहां से वहां लेकर जासे के या कहीं भी अपने वाड़रॉप में भी कम से कम जगे पर जो है उसको अच्छे से जगे पर रख सके ज्यादा भीड़बार ना हो इससाब से मैं मुझे एक मशीन चाहिए तो मैं उसक से मैप पर जो है यह मशीन मिली है यह काफी रिजनेबल में मिला है मुझे जो यह मशीन है यह मिनी स्विंग मशीन इलेक्ट्रोनिक मशीन है तो यह काफी सुन्दर भी लग रही थी मुझे उससे में देख के तो मैंने इसको जो बाई किया है तो चलिए आज इसके जो अन् तो पहले में अन्बॉक्सिंग करती हूँ तो अन्बॉक्सिंग करके ही इसके सारा कुछ दिखे का कि इसके साथ क्या है या क्या नहीं है तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों चलिए इसको खोलते हैं पहले तो यह नॉर्मल से कार्टून में ही पैक होके आया है तो इसको के बाद मुझे कुछ इस तरह से दिख रहा है अब देख सकते हैं इसके अदर बहुत ही अच्छ से थर्मा कॉल अगर लगा हुआ है और यह एक पैकेट है जिसके अदर शायद बॉबिन नीडल और जो ठ्रेट डालने वाला है वो दिख रहा है चार बॉबिन एक भरा हुआ है और तीन खाली है तो यह मुझे मिला है और अब इसको जो है ओपन करते हैं इसको निकालेंगे बाहर धीरे से निकालेंगे यह बहुत ही अच्छा लग रहा है चोटा सा है आप एक हाथ से मतलब आसानी से आप यहां वहां कहीं भी ले सकते हैं बैट पे भी बैटके इसको अ यह काफी हलके हैं बहुत ज्यादा मतलब हैवी क्वालिटी का मुझे लगनी राब लेकिन यूज करूंगे जब मुझे यह पता चलेगा यह दोस्तों मेरी जो है इसकी जो है अन्बॉक्सिंग है और यह आप देख सकते हैं यह खोलके मैं आपको जो है पास में आपको शो ह जो है जो है निकालने के बाद में टेक अप लिवर के अंदर से डाल के नीचे जो है एक नमबर हो ले और वाहां त्रेट जो डालनी का जो एक आता है वो आया है उसके साथ ही आपको जो है इसके अन्दे से निकालने यह यह 7 पॉइंट दोस्तों इससे पूरी तो इस से अगर कोई भी चीज समझ में नहीं आखे तो आप मैनुल जो है वोसको भी आप देख सकते हैं किस तरह से यह उस कर नहीं, तो यह सारी चीजे, जो इस्में से आले से स्वेह को जो भी टाएगा एक और फड вмुल अपको बिलकुल अपको इतु पुर में अपर दिखा दूंगे अच्छे से मैं पास में इसलिए क्लिप आपको दिखाया है ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाए दोस्तो पास में ही आपको एक परपल कलर के थ्री बटन जो है शो हो रहा है काफे स्टाइलीज बटन बने वे हैं में इसमें मिडिल बने बटन यह और नीचे वाला आपको हय स्पीड के लिए है और जो उपर वाला जो है व लाइट के लिए आपको जो सबी चीजे है जो इसमें शो हो रही है पूरा ड्रॉ लीसी और आप леा वाई लीकम बाद से अपने जो पूर जड़ी कर साथ Meredith लीकशित लीकम फूट लीवर है इसे आप उपर नीचे गरेंगे तो नीचे करेंगे तो तो पूरा पोर्ष दोस्तों सबसे पहले जो है बॉबिन को यहां पर अटेज करना है और जो आपका जो यह हैंड वीले से सामने की तरफ करते हुए आप इसको जो है जैसे जैसे आप आप अन बटन दबाएंगे तो ऑटोमेटिकली जो बॉबिन में धागा भर जाएगा और आप चाहे तो निड डगा वा था इसको आपको हटाना था आपको आपको बॉबिन शोर हो रहा है तो बॉबिन को इस तरह से अंगली डाल कर जो है अराम से निकाल सकते हैं और खीच लेंगे तो वह बाहर अजाएगा लेकिन दूसरी मशीनों में जो बॉबिन का जो सामने की तरफ होता है बस आ आपका जो यह वील हेंडल है इसको जो है आपको clockwise जो है अपनी तरफ जो है घुमाना है घुमाने के बाद में दोस्तों आपको धीरे-दीरे से चलते हुए जो है धागे को ऊपर की और लाना है तो इस तरह से जो है यह दोनों धागे आगे आजाएंगे फिर आपको पीछे की लिवर है उसको जो है नीचे कर देना है और फिर आपको जो यह वील जो है उसको सामने की और करते हुए पावर ऑन बटन दबाना है प्लस आप लाइट भी ओन कर सकते हैं अगर आपके लाइट की भी ज़रूत हो तो इस तरह से आप जो है हाई स्पीड या लो स्पीड में इसको जो है चला सकते हैं इस तरह से आप जो इसकी सिलाई कर सकते हैं बैटरी से और फिर आप इसको जो चाहें तो फूट पैटल जो है उसे भी लगा कर भी आप कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि आपको जो है फूट पैटल यूज करना पड़े क्योंकि यह आप सिर बटन से और यह हम जो है जो है ना कहते हैं då दूस्ता है यह पोग का ऊए ऑप अनि प्लग उंग करने ऊनने के बीवो Corporate, को सब्सक्रों का यहाँए लुजू पर चाथ से थाइड जो है दो होल होंगे तो एक में जो ऊपको फूट में tribes अटेच करना है उपर फूट में और नीचे बा поговор आपको पिन आपको आप को में स्टमीच उसके साथ में लगाकर अचलने के बार में जो आप जो है लाइट वगरा अन कर लेजिए और इस तरह से आप इसमें भी आप चाहे तो फूट पैटल का यूज कर सकते हैं अधरवाइस आप चाहे तो नॉर्मली जैसे इसमें अनो बटन दिया हुआ है अनो बटन से भी आप जो है इसको डारेक्ट चला सकते हैं तो दोस्तो यह मेरा जो है किस तरह से आप मिनी स्विंग मशीन को यूज कर सकते हैं इसका जो है रिव्यू बगरा है बट यह मशीन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी कि बहुत ही चोटी सी है और यह एक जो है नॉर्मल से लाई घर में जितना आपको चाहिए वह आप कर सकते ह अगर आपको दोस्तो आज का मेरा यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको लाईक और शेयर भी कर सकते हैं अगर अपने मेरे चैनल को अभि तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के लिए नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूले और मेरे लेटिस वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आपको बैल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा दोस्तों अगर आप भी ऐसे ही छोटी मशीन ढूंड रहे हैं आप भी सिमसी मैप से जरूर पर्चेस कर सकते हैं इसका जो लिंक वगरा है मैंने अल्रेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तो आप वहां से जाकर पर्चेस कर सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग दोस्तों बाई